हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम यह देखने वाले हैं कि कैसे हम MS Word, Microsoft Word के अंदर किसी फाइल या डॉक्यूमेंट से Pen Tablet का इस्तेमाल करते हुए कैसे पढ़ा सकते हैं, कैसे टीचिंग कर सकते हैं। जब हम टीचिंग करेंगे तो हम चाहते हैं कि MS Word में किसी फाइल के अलग-अलग पेजेस पर, डिफरेंट पेजेस पर जो Pen Tablet की सहायता से किसी टेक्स्ट को हम लिखेंगे या हाइलाइटर की सहायता से किसी टेक्स्ट या सेंटेंस को highlight करेंगे, या हम यह चाहते हैं कि टीचिंग के दौरान फाइल के अलग-अलग पेजेस पर जो टेक्स्ट हम लिखे हैं या highlight किए हैं, तो इनमें से कुछ पार्ट को हम इरेजर की सहायता से इरेजर की सहायता से रिमूव करना चाहते हैं, इरेज करना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे। चूँकि MS Word के अंदर, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर आपको डिफरेंट साइजेज के पेन्स मिल जाते हैं, डिफरेंट साइजेज के हाइलाइटर्स मिल जाते हैं, इरेजर्स मिल जाते हैं। इस वजह से MS Word का इस्तेमाल काफ़ी अच्छे ढंग से किया जा सकता है। हम चाहते हैं कि जब हम टीचिंग करें MS Word के अंदर, तो MS Word में किसी फाइल के अलग-अलग पेजेस पर जैसे जैसे हम जाएंगे, स्क्रॉल डाउन करके या अप करके हम टीचिंग के दौरान जब हम जाएंगे तो हम चाहते हैं कि ठीक ऐसे ही इसका एक वीडियो रिकॉर्ड हो जाए, मीन्स एक वीडियो बन जाए। MS Word से हम जब टीचिंग करेंगे तो हम जो वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए जिस software का इस्तेमाल करेंगे वह software है हमारे इस वीडियो के अंदर जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, वह है OBS Studio software. OBS Studio software बिल्कुल फ्री में मिलने वाला software है, आसानी से इसे गूगल से डाउनलोड किया जा सकता है और इसके साथ साथ OBS Studio के अंदर किसी प्रकार का कोई वाटरमार्क नहीं है, नहीं होता है। OBS Studio से संबंधित मेरे YouTube चैनल पर कुछ वीडियोज बने हुए हैं। अगर आप चाहते हैं बेसिक से, शुरू से OBS Studio को समझना, सीखना, तो मेरे YouTube चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर आप इन वीडियोज को वॉच कर सकते हैं। प्रैक्टिकली समझने के लिए चलते हैं हम अपने लैपटॉप के स्क्रीन पर। सबसे पहले हमें MS Word को ओपन कर लेना है और MS Word में आप उस फाइल को ओपन कर लें जिससे आप टीचिंग करना चाहते हैं, पढ़ाना चाहते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पर एक फ़ाइल को यहाँ पर ओपन कर रहा हूँ, तो ये मेरा फ़ाइल है, तो मैं यहाँ पर ओपन कर लिया हूँ। जब मैं यहाँ पर ओपन करूँगा फ़ाइल, तो चूँकि मैं इसे इसे पहले इससे पहले भी मैंने इस फाइल को ओपन किया था, इसलिए यहाँ पर आपको एक लिखा होगा इनेबल। इनेबल का मतलब है कि जो एडिटिंग हम करेंगे Pen Tablet की सहायता से इनेबल करना होगा, इसलिए यहाँ पर इनेबल लिखा हुआ होगा, तो आप इनेबल पर ओके कर देंगे, तब आप Pen Tablet का इस्तेमाल कर पाएंगे।
अब क्या करना है कि ये मेरा एक फ़ाइल खुल गया है, वर्ड फ़ाइल है ये, आप जैसा कि देख सकते हैं फ़ाइल फॉर्मेट वगैरह लिखा हुआ है यहाँ पर, होम वगैरह। अब आपको क्या करना है कि अपने लैपटॉप के स्क्रीन में OBS Studio को ओपन कर लेना है। तो मैंने अपने लैपटॉप में OBS Studio को ओपन कर लिया। तो OBS Studio में देखिए ये फाइव सेक्शन से नीचे से है ना, scene source, audio mixer, scene transitions, controls. तो पहले आपको क्या करना है, एक सीन क्रिएट कर लेना है, एक सीन बना लेना है। तो मेरा एक सीन बना हुआ है। उसके बाद आना है सोर्सेस में। सोर्सेस में मैंने कुछ सोर्सेस को ऐड कर रखा है। जैसे यहाँ पर देखिए ये जो लिखा हुआ है टेक्स्ट, तो ये मेरा स्क्रॉलिंग टेक्स्ट लगा हुआ है। कैसे लगाते हैं इसके लिए भी मेरे चैनल पर एक वीडियो बना हुआ है। ये जो छोटा सा वीडियो दिख रहा है जिस और मेरे फेस के पीछे जो रेड कलर का बैकग्राउंड दिख रहा है, ये एक छोटा सा वीडियो है और ये यहाँ पर लिखा हुआ है वीडियो कैप्चर डिवाइस, जिसे मैंने ऐड किया हुआ है। जब आप वीडियो OBS Studio की सहायता से रिकॉर्ड करेंगे तो ये जो आपको दिख रहा है ये वाइट वाला पार्ट, यही आपका रिकॉर्ड होगा। ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट और नीचे वाला ये जो पार्ट है ये आपका रिकॉर्ड नहीं होगा। जैसे कि आप देख रहे हैं स्टार्ट रिकॉर्डिंग है, तो आपको जब वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो आप यहाँ पर स्टार्ट रिकॉर्डिंग को क्लिक कर देंगे तो वीडियो आपका रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगा। तो सबसे पहले क्या करना है कि सोर्सेस में जिस फाइल से मुझे पढ़ाना है उस फाइल को हमें विंडो OBS Studio के अंदर लेकर आना है। तो विंडो कैप्चर करना होगा। इसके लिए हमें क्या करना होगा, सोर्सेस वाले सेक्शन में जाना है और यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए विंडो कैप्चर, इस पर आपको क्लिक करना है, ओके करना है और यहाँ पर फिर आपको ओके कर देना है। ओके करेंगे तो ये जो लिखा हुआ है विंडो यहाँ पर, इसमें आपको आना है और इस बॉक्स के अंदर क्लिक करके आपको जो आपका वर्ड फाइल है उसे आपको ओके कर देना है, क्लिक कर देना है और यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर ओके कर देना है। जैसे ही आप ओके करेंगे तो देखिए आपका ये जो आपका जो फाइल दिख रहा है कुछ ऐसा दिख रहा है, पूरा आ रहा है और OBS Studio के अंदर पूरा नहीं आ रहा है। तो इसे यहाँ से पकड़ कर माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करके रखना है और इसे ड्रैग करना है। ड्रैग करने के बाद आपका ये देखिए ये जो है बहुत हद तक जो है आपका ये ये हो चुका है। उसके बाद क्या करना है, आप ये रिसाइज करना है तो इसमें ऊपर से आप इसको फिर से पकड़ के करना होता है, ठीक है ना। कंट्रोल और ऑल्ट को लॉन्ग प्रेस करके आप माउस का लेफ्ट बटन को प्रेस करके आपको करना होता है। एक तरफ से अगर आपको छोटा करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में पहले ही मेरा वीडियो बना हुआ है। अब आप देखिए यहाँ पर जो छोटा सा वीडियो दिख रहा था वो नहीं दिख रहा है, ऊपर में जो स्क्रॉलिंग टेक्स्ट है वो भी ढंग से नहीं दिख रहा है। ऐसा इसलिए हुआ कि ये विंडो कैप्चर इसके ऊपर आ गया है, तो इसको यहाँ पर क्या करना है, विंडो कैप्चर को नीचे की तरफ ले आना है। माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करके रखना है और नीचे ड्रैग कर लेना है इसे। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर इसे ड्रैग कर लिया। तो आप देखिए यहाँ पर आपको जो टेक्स्ट था वो भी दिख रहा है, छोटा सा वीडियो वो भी दिख रहा है। अब इसे मैं यहाँ पर लॉक कर देता हूँ।
तो देखिए यहाँ पर आपका ये जो है word file ऐसा है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर ये सेकंड पेज में आ गया हूँ, जैसे यहाँ पर सी ओ टू लिखा हुआ है तो आपको OBS Studio के अंदर भी सी ओ टू लिखा हुआ आएगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं फर्स्ट पेज पर आ जाता हूँ। तो ये रहा फर्स्ट पेज। उसके बाद आपको क्या करना है कि अब आपको यहाँ पर जो स्टार्ट रिकॉर्डिंग है OBS Studio के अंदर, इस पर आपको क्लिक कर देना है, क्योंकि अब आप वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं, यहाँ से आप वीडियो को रिकॉर्डिंग शुरू करना चाहते हैं। आप देखिए जैसे ही मैंने स्टार्ट रिकॉर्डिंग किया तो यहाँ पर स्टॉप रिकॉर्डिंग लिखा हुआ आ रहा है और नीचे में रिकॉर्डिंग शुरू हो गया है, दस सेकेंड तक हो गया है। अब मुझे जाना है वर्ड के अंदर। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने Pen Tablet को अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर लेना है, जोड़ लेना है। तो जैसे Pen Tablet वगैरह में आपको अगर आप परचेज करना चाहते हैं, ख़रीदना चाहते हैं, तो वैक्यूम वगैरह का जो है ठीक ठाक आता है Pen Tablet, अमेजन से आप परचेज कर सकते हैं। उसके बाद क्या है कि आपको ये जो है Pen Tablet कहाँ पर मिलेगा, अभी आप जब करेंगे तो आपका Pen Tablet काम नहीं करेगा। इसके लिए सबसे पहले आपको ड्रॉ पर क्लिक करना है। ड्रॉ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखिए ये आपको हाइलाइटर्स है, ये आपको डिफरेंट साइजेज के पेन्स है और ये बहुत सारी फैसिलिटी है और ये आपका इरेजर है, या फिर ये भी जो है आपका इरेजर है, यहाँ पर लिखा है ना स्ट्रोक इरेजर। चलिए तो मैं यहाँ क्या करता हूँ, किसी एक पेन को सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर इस पेन को सेलेक्ट कर लिया तो उसके बाद देखिए बहुत मोटा लग रहा है इसका पॉइंट, इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो थिकनेस है आप इस थिकनेस को ले सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर इस थिकनेस को लिया है, है ना। कलर भी आप चूज कर सकते हैं और भी मोर कलर है, मोर कलर पर भी क्लिक करके आप कुछ कलर्स यहाँ पर जो है वो चूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ओके कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ये, अब देखिए OBS Studio क्या करेगा, ये इस पोर्शन को रिकॉर्ड नहीं करेगा, ये इस पोर्शन को रिकॉर्ड नहीं करेगा। आप जिस पोर्शन को चाहते, देखिए यहाँ पर ये दिख रहा है ना, तो यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पर इससे नीचे काट यहाँ कर देना है, तो इस पोर्शन को ये रिकॉर्ड नहीं करेगा। तो मैंने चूँकि ऐसा कुछ किया नहीं इसलिए ये पूरे पार्ट को रिकॉर्ड कर रहा है फिलहाल अभी। अब देखिए मैं जैसे यहाँ पर आप मैं लिख रहा हूँ झारखंड है एकेडमिक काउंसिल, ये मोटा काफ़ी मोटा आ रहा है ना, तो ये काफ़ी मोटा आ रहा है, इसलिए ये जो है आपको है ना, मैं इस साइज़ का यहाँ पर ये पेन ले लेता हूँ और देखिए यहाँ पर ये जो थिकनेस है मैं इस थिकनेस को चूज कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर झारखंड एकेडमिक काउंसिल अब ठीक ठाक आ रहा है पेन का साइज, तो ये पेन हो गया, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर मैं यहाँ पर आके यहाँ पर ये दूसरे पेज पर आ रहा हूँ और दूसरे पेज के बाद मैं यहाँ पर जैसे अंडरलाइन कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पर ओबीएस में भी आपको ये चीज़ रिफ्लेक्ट होगा पढ़ाते समय।
उसके बाद मैं अगर चाहता हूँ किसी हाइलाइटर का इस्तेमाल करना, तो जैसे ये हाइलाइटर है तो आप देख लीजिए हाइलाइटर है तो नीचे स्क्रॉल डाउन करूँगा और यहाँ पर यह हाइलाइटर है तो मैं इस हाइलाइटर का इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये हाइलाइटर हो गया, ठीक है। उसी तरह से आप अलग-अलग कलर भी चूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर अलग-अलग कलर मिल जाएंगे, तो आप उस तरह से कर लेंगे। उसके बाद क्या करना है कि हम चाहते हैं कि इसको अब हम इरेज कर दें, ये इरेजर हो गया, तो देखिए यहाँ पर ये इरेजर है, इरेजर की सहायता से ये क्या हो गया, इरेज हो गया। या मैंने ऊपर भी लिखा था यहाँ पर, तो मैं इसे भी इरेज कर देता हूँ। तो इस तरह से हम लोग MS-Word के अंदर ये देख कैसे हम पेन का इस्तेमाल करेंगे, कहाँ से पेन को इनेबल करेंगे ऑप्शन को, हाइलाइटर्स कहाँ से, कलर कैसे चूज करेंगे और फिर इरेजर का इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो जब ये सब आप कर लेंगे तो कर लेने के बाद आपको यहाँ पर क्या कर देना है, जब आप पूरा पढ़ा लेंगे तो पढ़ाने के बाद यहाँ पर स्टॉप रिकॉर्डिंग कर देंगे। माइक वगैरह का भी आप इस्तेमाल करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। स्टॉप रिकॉर्डिंग कर देंगे और जैसे ही स्टॉप रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपका वीडियो जो है वह रिकॉर्ड होकर तैयार हो गया है, मतलब रिकॉर्डिंग पूरा हो चुका है। तो इस तरह से हम लोगों ने इस वीडियो के अंदर यह सीख लिया कि कैसे हम आ, किसी फाइल से MS-Word के अंदर हम आ, किसी फाइल की सहायता से MS-Word में हम टीचिंग करेंगे, पढ़ाएंगे Pen Tablet का इस्तेमाल करते हुए।